हलो दोस्तो नमश्कार वारेन बफी जी की ये बाते आपने बिल्कुल भी भूलनी नहीं चाहिए अगर इसको फॉलो करो कि तो आराम से आप पैसा बना सकते हो तो इस वीडियो को भी जरूर देख लेना लिंक उपर आई बटन पर आपको मिल जाएगा तो चले दोस्तो फिलाल इस वीडियो को स्टा जो अच्छा कासा गिरा एंड उसके बाद तो आप लोग को पताईए कि हमारा जो पड़ोसी चायना वहाँ पर जो चीजे हम लोग को देखने को मिल रहे है इसी से रिलेटेड अलग-अलग अपडेट्स हम लोग को सामने आते वे देखने को आपे मिल रहे है तो इस वीडि भारत के उपर क्या आएगा उसी की साथ साथ लोगडाउन की क्या स्तिती हो सकती है नहीं हो सकती है मंतरी जी ने आपे स्वास्त मंतरी जी ने आपे क्या बोला है ये सारी चीज़ों को मैं कवर करूँगा और तीसरा इसका इंपक्ट हमारे भारत के शेर मार्केट के उपर क आएगा वो भी cover करूँगा और उसी के अंदर अंदर कौन से shares ऐसे रहेंगे जिसको फायदा हो सकता है और कौन से share ऐसे जिनको might be नुकसान हो सकता है वो में सारी चीज़ें रखने की कोशिश करने वाला हूँ तो इन तीन parts को step by step cover करना है तो चलिए part number one के साथ start करते हैं जहा per day यह 201 दीन में 37 million मतलब आप अंदाजा लगाईए लगब लग साड़े तीन करोड से भी जादा यह record अमनों को देखने को मिल रहा है और नो डाउट यह रिपोर्ट के जरीए रिपोर्ट के जरीए क्यों लिखा जाता है क्योंकि चायना तो आपको पता ही है data properly देता है तो नहीं तो इधर उधर से जो खबरे अमनों को देखने को मिल जाती एजेंसिस के ओर से वो यहापे court की जाती है बट जितने भी अगर आप अब भी website को अगर आप चेक करोगे तो 37 million per day infection का data यह तो अमनों को almost certain होते वे देखने को मिल चुका है हर जगे पे यही खबर हमनों को चलते वे देखने को आपे मिल रही है तो इतना तो हम लोग कह सकते दोस्तो 37 million मतलब आप अंदाजा लगा यह single day का record है इतना जादा हमनों को वहापे हालत खराब होते वे देखने को आपे मिल रहा है उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करे चाइना की ही तो आप चेक कर सक लगबग to 48 million मतलब कितना लगबग लगबग 25 करोड़ पकड़ लेते हैं 25 करोड़ जो लोग है या फिर आप percentage के form में बोलो total China का population है उसका 18 परसेंट ये पहले ही December के 20 दिन में हमनों को Corona संकरमित होते वे देखने को आपे मिल चुक है दिन पहले ही कि 60 परसेंट चाइना का जो population है वो तीन मेने के अंदर अंदर मतलब 90 दिन के अंदर अंदर infected हो सकता है अभी जिस रफ्तार के हिसाब से चाइना चल रहा है ऐसा लग रहा है कि 60 परसेंट population उनका 60 दिन में ही आपे हम लोग को इन फ्रेक होटए वह देखने को आपे मिल सकता है जो की बिलकुल भी अच्छा डेटा यहापे नहीं है नेक्स अगर हम लोग यहापे बात करें दोस्तों तो यहापे देखा गया तो मतलब इतना सब कुछ होने के बावजूद चाइना ने एरलाइन के उपर, ट्रैविलिंग के उपर कोई भी रिस्टिक्शन नहीं लगाया है और चाइना तो नहीं लगाएगा चलो ठीक ही है उसी की साथ-साथ वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइज़ेशन, डब्ली एचो की भी अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने भी अभी तक चाइना से उनने वाली जो फ्लाइटस है, दूसरे देशों में जाने वाली फ्लाइटस है, उनके उपर कोई भी पाबंद या नहीं लगाई है, यह एक बहुती बुरी खबर लग रही है, देखें, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह जो फिलाल का वेरियंट देखने को मिल है इसके चलते हम नहीं को डरने की जरूत है बट फिर भी अगर चाइना में इतना ज़्यादा disturbance देखने को मिल रहा है basic चीज यह तो हम लोग कर सकते हैं क्योंकि एक देश से दूसरे देश में virus जाता कैसे है ट्रैवलिंग से ही हम लोग को देखने को यहाँ पर मिल जाएगा airline के थ्रू तो अभी तक तो यहाँ पर कोई भी restriction हम लोग को लगते वे देखने को नहीं मिला यह बहुत ही बुरी खबर है हम लोग ऐसा यहाँ पर बोल सकते हैं दोस्तो चाइना से related क्या हालत थी जितना आपको जानना चाहिए था वो मैंने आप लोग के सामने रख दिया है अभी आ जाते दोस्तो second important point के उपर so second important point क्या है कि हमारे भारत के उपर इसका क्या impact पड़ेगा so oral अगर हम लोग बात करें हमारे भारत के उपर इसका impact अगर हम लोग बात करें तो कोई भी इंडिया को डरने की जरूरत नहीं है अगर आप जादा मिडिया देखते रहोगे तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि चाइना से भी बड़ा खत्रा इंडिया में चल रहा है करके to be honest right so इतना जादा वो सारे चीजों को consume नहीं कर रहे हैं कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है health expert यह सारी चीज़े बोल रहे है और यह कोई उड़ती उड़ती बात नहीं है अगर आपने मेरा कल का वीडियो भी देखा होगा मैंने आप लोगों को बताया कि यह जो bf.7 जो यह variant हम लों को देखने को मिल रहे है सब variant देखने को मिल रहे है जो चाइना में सबसे ज़्यादा अभी खत्रा बन चुका है यह अलड़ी इंडिया में जुलय मंत में जुलय सप्टेम्बर मंत में हमारे इदर आ चुका था अलड़ी में कवर कर चुका इन चीज़ों के चलते सब्टेम्बर जुलय के बाद जुलय ऑगस्ट सब्टेम्बर अक्टोबर नुवेंबर डिसेमर छे मैना हो चुका है सो छे मैना के बाद भी इंडिया में किदर कुछ क्या चल रहे है कुछ भी नहीं चल रहा है सिर्फ इंडिया नहीं दोस्तो बाकी 91 डेशों के भी अगर हम लोग बात करे तो उनमें भी पिछले दो साल की सबसे ये वेरियंट अलड़ी पाया जा चुका है सो चाइना की हालत इतनी खराब क्यों है औवेसली मैंने कल भी आपको बताया कि वहाँ पे जिस प्रकार की रणनीतिया अपनाई गई वैक्सिनेशन वहाँ क्या जो देखा गया तो इतना इफेक्टिव नहीं है और सबसे वर्ष पार्ट था उनका जीरो कोविड पॉलिसी लोगों को दबा के रखना ये बिल्कुल भी अच्छी बात ही आपे नहीं है क्योंकि आपकी immunity हर्ट हो जाती है इसके चलते अगर आप sunlight में नहीं जाओगे, normal walking नहीं करोगे, fresh air आपको नहीं मिलेगा तो COVID छोड़ी है, आप छोटी-छोटी मतलब चीजों के ही चलते, आपको सर्दी जुकाम हो जाएगा और आप बिमार पड़ोगे और यही नितियों के चलते, चायना अभी पूरी तरीके से collapse होते वे देखने को मिल रहा है और इसलिए, पहले क्या किया, थोड़े से ही cases थे, तभी lockdown lockdown कर रहे थे अभी इतना ज़्यादा cases हुआ है, तो पूरा, मतलब बोलते हैं ना, market खोल कर बेठे हुए है ठीक है, अभी देख लेते हैं वहाँ पे क्या हो जाते है करके, क्योंकि इसी के चलते उनको दिक्कते यहाँ पे बार-बार जिन्नी पढ़ रही है अगर हम लोग इंडिया की बात करें दोस्तों, जो BF.7, जो हम लोग गुजरात में फिलाल ज़्यादा देखने को मिला था, कितना 12 cases देखने को मिले थे, वो सबके सब 12 cases fully recover हो चुके है तो यह जो variant है ना, इतना ज़्यादा powerful नहीं है चाइना के लिए क्यों powerful यहापे हो रहा है, क्योंकि मैंने अभी आप लोग को बताया जिस प्रकार के उनकी रन्निया थी, उनहीं के चलते उनको यह problem अभी जिलनी यहापे पढ़ रहे है तो इंडिया में जितने भी infected लोग थे, वो सबके सब हमनों को फिलाल तो recover अच्छी तरीके से होते वे देखने को आपे मिल रहे है क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला कि इंडिया का already vaccination यहापे हो जुका है 95% population का and booster dose भी जो लेने के लिए भी भीड देखने को मिल रहे है उसके चलते हम लोगों की जो मतलब overall जो population के immunity वो और भी strong होते वे देखने का आपे मिल जाएगी तो बताने का मकसद क्या है हम लोग सेफ है हमें डरने की बिलकुल भी जरुद नहीं है इंडिया का अगर में ग्राफ आपके सामने रख दू आप यहापे चेक कर लेना उसके बाद देखिए खताम हो गया आज इंडिया में केसिस कितना है पता है आप चेक कर लेना 200 से लेखे 1500 केसे से लेट से इतना ही तो हम लोग इतना क्यों डर रहे है जैसे मैंने का आप अगर ज़्यादा मेडिया देख चेक करोगे तो आपको डर लगेगा यह लगेगा यहाँ पर लॉकडाउन की बाते करते 200 केसे के लिए 100 केसे के लिए लॉकडाउन 20-20,000 केसे हो गये तभी तो हम लोगों ने बात नहीं किती तो अभी क्यों चर्चा हो रही है प्रिकि चायरा में पड़ुसी में नो डाउट वहाँ पर जो स्तीती देखने को में वो डरा होन नहीं है क्योंकि जैसे मैंने आप लोगं को बताता है human nature ही वेसा है अभी मैंने आपको confidence बढ़ाने के लिए 50 अच्छी चीज़े बोली ना एक negative news आजाओ आप उसी के बारे में सोचोगे तो इसलिए बिलकुल भी डरने की ज़रुत नहीं सब कुछ यहाँ पर हमारा मतलब ब क्या करना पड़ता है dotco connect करना ही पड़ता है so share market के पर देखे इंडिया के उपर अगर कोई impact नहीं पड़ रहे ना तो इंडियन share market के उपर impact इतना क्यों पड़ेगा हाँ थोड़ा बहुत फरक यहाँ पर पड़ते वे देखने को मिल सकता है कुछ कमजोर investor यहाँ पर रहते वो हम लोगों को फटा-फट माल बेचते वे देखने को आपे मिल जाते है in fact मैंने आप लोगों के FIS-DIS का भी डेटा दिखा दिया कि FIS ने तो नॉर्माली बिक वाली की है and DIS ने तो जमकर record breaking December का buying किया है so access यह माल कौन बेच रहा है खास करके हम लोगों को retail investor जो की इस च example काफी है समझाने के लिए कि इंडियन मार्केट के उपर कोई भी इसका ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा फरक नहीं पड़ेगा मतलब थोड़ा बहुत वो नीचे आएगा करके बट अगर आप एक smart investor हो तो इसके चलते आपने अपने positions को को कोई modify करने की ज़रूत नहीं है ह यह थोड़ा सा गलत बात मुझे लग रहा है personally तो इसके चलते आपने कोई भी डरने की ज़रूत नहीं है तो यह overall बाजार की बात होगी अभी आ जाते individual share की बात फिलाल की situation को देखकर situation मतलब COVID के हिसाब से तो कौन से share के उपर आप focus रख सकते तो मैं already बता चुका हो दोस्त करने तो कंपल सरी कर दिया अगर आपको सर्दी दुकाम होता है तो टेस्टिंग करवाना पड़ेगा रिपोर्ट नहीं आता है तब तक आइसोलेट रहना पड़ेगा तो टेस्टिंग वाली कंपनिया थोड़ा बहुत अच्छा का सा मुनाफ़ाय आपे बान सकती है बाकि अगर हम लोग बात करें होस्पीटल उसी के साथ पीपीकेट वाली कंपनिया मेडिसीन या फिर अगर हम लोग और कौन सा ऑक्सिजन आ जाता है इतनी कोई घंबिर सिती फिलाल तो देखने को नहीं मिल रही है तो फस्ट स्टेज में अगर हम लोग बात करें तो सिफ के उपर सेट करके रख सकते हो अगर किसी की उपर अगर मतलब बुरी नियूज आ सकती है तो वो कौन सा सेक्टर हो सकता है तो might be अभी फिलाल संसद भी Aminoka मतलब इस सारी चीज़ चलते वे देखने को मिल रहे है, पॉलिटिक्स चलते वे देखने को मिल रहे है, जिस प्रकार से चायना की situation है, उसके सबसे might be, airline वाली company के उपर कभी भी मतलब शायद से restrictions आ सकते हैं, जिसके चलते वो कभी भी गिर सकते हैं, यह एक ही sector ऐसा है, जिसको कभी भी जटका लग सकता है, बहुत बड़ा हंगामा कर दे, मतलब सरकार को pressurize कर दे कि यह क्या चल रहा है, चायना के flight इंडिया में भी आ रहे है, तो वहाँ से restriction मतलब शायद से airline company के उपर अगर आ गया, तो एक थोड़ा सा temporary base के उपर उस sector के लिए वो disturbance create करवा सकता है, तो ये भी सारी बाते में ने advance में आप लोगों को बता के रखी है, तो आशा करता हूँ, ये तीन points को मैंने step by step यहाँ पे cover किये है, आपको कोई भी panic करने के यहाँ पे जरूरत नहीं है, तो वीडियो अच्छा लगे, तो चाहूता आप इसको like and share कर सकते हो, and Demet account अगर आपने अभी तक open नहीं किया, तो link नीचे description में 25 वडियो के लिस्ट आपको बिल्कुल free of cost मिल जाएगे, आपका नाम, कौन सा account आपने link के तो open किया, properly comment section में mention कर देना, तो अफ्ते बर के अंदर-अदर सारे lectures मेरे side से, आप लोगों को बिल्कुल free of cost प्रवाड कर दे जाएंगे, so that's it, thank you very much दोस्तो, we will be meeting our next video, तब तक के लिए, bye bye